नमस्कार, द State Sentinel में आपका स्वागत है और मैं हूं राहुल सिंह। कल ही इलेक्शन कमीशन के द्वारा DDC के जो इलेक्शन होने वाले हैं उसकी अनाउंसमेंट की गई और डेट डिसाइड की गई। ये डेट है 28 नवंबर। आठ फेज़ में ये चरण जो मतदान है ये किए जाएंगे और 28 नवंबर से ही इसकी शुरुआत होगी। जो भी मतदान करना चाहते हैं उन दिनों में मतदान कर पाएंगे। DDC की बात की जाए तो जम्मू कश्मीर के इतिहास में पहली बार DDC के इलेक्शन होने वाले हैं। और एक चीज़ और बता दूं, पिछले एक साल से जब से 370 का एब्रोगेशन हुआ है उसके बाद से अगर इलेक्शंस की बात की जाए तो ये पहले बड़े इलेक्शंस जो हैं वो जम्मू कश्मीर में होने जा रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा उत्साहित हैं लोग भी और जो इलेक्शन लड़ने वाले हैं उन्होंने भी अब कमर कस ली है, क्योंकि कल ही मैंने कहा कि डेट भी अनाउंस हुई है और जो लोग भी इसमें उम्मीदवार आगे आने वाले हैं वो भी अब प्रचार प्रसार करने के लिए निकल चुके हैं। जम्मू कश्मीर की बात की जाए तो हर डिस्ट्रिक्ट में चौदह के करीब जो हैं उम्मीदवार चुने जाएंगे और हर डिस्ट्रिक्ट में चौदह होंगे। इस तरीके से देखा जाए तो जम्मू कश्मीर में पूरी बीस डिस्ट्रिक्ट में 280 सीटें हैं जिन पे चुनाव ये DDC का होगा। आज हम अभी आपको आज जहां लेकर आए हैं ये है खोड़ ब्लॉक का धानपुर जो गांव है वहाँ है, वहाँ आज आए हैं और यहाँ पर भी यहाँ के भी जो उम्मीदवार जो चुने जाने वाले हैं आज वो इस एरिया में आए हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं। इसमें अगर देखा जाए तो ये भी बात है कि इस बार के जो इलेक्शन रहेंगे वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजी हैं वो भी इसमें वोट कर पाएंगे, गोरखा समाज के कुछ लोग हैं वो भी इसमें वोट कर पाएंगे। और इसके बाद अगर बात की जाए रेफ्यूजीज़, जो लोग अभी तक वोट नहीं कर पाते थे क्योंकि 370 से पहले अलग चीज़ें थी और 370 के एब्रोगेशन के बाद ये चीज़ें जो है लोगों के लिए सामने आई कि और अब जम्मू कश्मीर में हर व्यक्ति जो है इलेक्शन में वोट कर सकता है। और एक चीज़ और कल इलेक्शन कमीशन की तरफ से कही गई कि जिन लोगों का भी अभी जो है वोटर आई कार्ड नहीं बना है तो वो अपना वोटर आई कार्ड जो है वो बना सकते हैं। पंद्रह नवंबर से पहले पहले वो अपने नाम को पंजीकृत करवा सकते हैं। और एक चीज़ और उन्होंने ये भी कही कि अगर आपका डोमिसाइल नहीं बना है, अगर आपका डोमिसाइल नहीं बना है तब भी आप अपने आप को पंद्रह नवंबर से पहले पहले पंजीकृत करवा सकते हैं और आप वोट डालने के लिए तैयार हो जाएंगे। जिस गांव में हम आए हुए हैं वहाँ पर जो उम्मीदवार सामने आने वाले हैं उनका नाम है ठाकुर हरनाम सिंह मन्हास जी। ये ऑल इंडिया मन्हास सभा के प्रेसिडेंट भी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आज DDC की इलेक्शन शुरू हो, होने जा रही है, तो जितने हमारे ब्लाक में सरपंच पंच हैं, उन्होंने मुझे लिख कर भी दिया है और सब ने यही की बोला कि आप भी आओ। मैं भी कम से कम 40-50 साल हो गए हैं, 60 साल। ये बलवान सिंह जी मेरे भाई हैं, रामनाथ मन्हास के भतीजे हैं। ये लोग भी, मैं इनके साथ ही चलता था। आज 40-50 साल पहले बात है, जो रामनाथ मन्हास है वो ही हमारे बीजेपी के जहाँ थम थे, उनके साथ चलते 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 आज हम भी 65 और 70 साल के बीच पहुँच गए हैं। हमने लोगों के जितने भी जितना भी काम हमारे से, आज भी सोशल काम जो होता है, जब हमें कोई कहाँ भी बुलाता है, हम वहीं पहुँच जाते हैं। तो आज लोगों ने हमें सबने आज हमारे हमने पहली शुरुआत जहाँ से, ये गुड़ा के सरपंच साहब बैठे हुए हैं, इन्होंने बोला जहाँ से शुरू हो, जहाँ हमारी पीर चनकनाथ की जगह है, हमारी माननीय जगह है, तब हमने पहली मीट जहाँ पर ही रखी है। उसके बाद मैं अपने इलाके में भी, अपने खौड़ के इलाके में भी सब सरपंचों से हर जगह ऐसी ही मीटिंगें करूँगा और सबको बता दूंगा।
सर, अब इलेक्शन तो होने वाले हैं, आगे किस तरीके की आपकी रैली रहेंगी और लोगों से, क्योंकि लोगों से काफ़ी लोगों को आपसे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं। जिस तरह से आपने कहा कि मैं पहले भी यहाँ पर काम करते आया हूँ, वो काम कुछ अलग तरीके का था, वो अलग तरीके की ज़िम्मेदारी थी, लेकिन अब जिस तरह से इलेक्शन होने वाले हैं, अगर आप इलेक्शन में जीत जाते हैं तो उसके बाद अलग तरीके की ज़िम्मेदारी होगी, तो क्या उसमें रहेगा आपका?
जो अलग जिम्मेवारी होगी वो भी मैं जानता हूँ। जो आप बोल रहे हैं वो सारे काम मैं अभी करता हूँ। इतनी जनता बैठी, इनको पूछ लो कि लीडर का काम क्या है। किसी का तहसीलदार के पास काम है, किसी का डीसी के पास काम है, किसी का म्युनिसिपैलिटी में काम है, किसी का जेडीए में काम है। यही काम आम लोगों के काम है, पटवारी के काम है, तहसीलदार, वो तो मैं पहले ही करता आ रहा हूँ। इसे तो नौकरी तो कोई आज मंत्री भी कोई नहीं लगा सकता है, वो सब लोग जो दुनिया जानती है। कोई ट्रांसफर भी नहीं, इस अभी जो ड्यूटी बनी है इसमें तो किसी की कोई ट्रांसफर नहीं करा सकता है। जो इन लोगों के लेवल के काम वो तो मैं पहले ही करता आ रहा हूँ, और आगे के लिए जब हमारे पर कोई जिम्मेदारी पड़ेगी, इसे दिन दुगना रात चुगनी होगी।
चलिए ठीक है सर, जिस तरह से इन्होंने खुद कहा कि पहले भी इस तरह से काम करते आ रहे हैं और सिर्फ एक पदवी इनको मिल जाएगी जब ये इलेक्शन जीत जाते हैं, सिर्फ एक पदवी नाम की हो जाएगी, लेकिन काम पहले भी करते आ रहे हैं और आगे भी इसी तरह से ये लोगों के काम करते जाएंगे। और और भी लोग हैं, उनसे भी बात करते हैं, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने कहा कि जो यहाँ के सरपंच पंच हैं, खुद उन्होंने इनको बुलाया है इस इलेक्शन में उम्मीदवार के तौर पर खड़े होने के लिए। उनसे बात करते हैं और आखिर क्या वजह है इन्हीं को चुनने की। केह् नांऽ थुआढ़ा?
मैं कैप्टन जसपाल सिंह, सरपंच पंचायत हलका गुढ़ा मनासा। जेह्ड़ी DDC इलैक्शन होआ करदी ऐ, कंस्टीट्यूंसी वाइज ऐ, बीह् पंचायतां जेह्ड़ियां खौड़ च न और छे पंचायतां साढ़े ब्लाक परगवाल बिच न। अस चाह्न्ने आं कि ठाकुर हरनाम सिंह हुनें दी पार्टी जेह्ड़ी ऐ मैंडेट देऐ, ताकि अस गज्जी बज्जियै इं'दे कन्नै चलिए और इं'दी अस मदद करिए।
नहीं सर, मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अभी आज कोई नया कैंडिडेट मैदान में आएगा उसको शायद इतना अनुभव नहीं होगा जितना अनुभव ठाकुर हरनाम सिंह को है, क्योंकि ये काफ़ी देर से चलते आ रहे हैं, इनको हर चीज़ का एक्सपीरियंस है। दफ्तरों में जाओ, इनको इनकी आइडेंटिटी है, वहाँ पे इनकी पहचान है। जो कोई आज नया चेहरा आएगा शायद उसकी इतनी पहचान नहीं होगी। एक तो जो ब्लाक के हैं, ये लोकल कैंडिडेट हैं, लोकल के नाते भी लोगों के में के साथ जुड़े हुए हैं। हमारी बहुत सारी पंचायतें मैंने देखी, इनके साथ गया हूँ, बहुत सारी पंचायतें इनको इनके साथ बहुत वो चाहती भी वो आगे आओ ठाकुर साहब, आप आगे आओ, हम आपका पूरा जितना भी मदद करेंगे। लेकिन मीडिया भी जानता है, दुनिया भी जहाँ आपने देख ही लिया आज, जहाँ पे इस वक्त गुड़ा मनासा पंचायत के अंदर आए, आपने देखा लोगों का कितना हजूम है, लोग दिली चाहते हैं। जब हमने इनको लोगों को अगर मैसेज किया तो लोग उसी वक्त काफ़ी देर से वहाँ पे लोग ग्यारह बजे के लोग थे। इस वक्त हमारा सीजन कटाई का समय चल रहा है, कटाई के बावजूद भी लोग यहाँ पे पहुँचे, क्योंकि लोग चाहते हैं, दिली चाहते हैं कि ऐसे शख्स को आना चाहिए, पार्टी को मैंडेट देना चाहिए।
जिस तरह से आपने इनको सुना कि इनका यही कहना है कि हम वही उम्मीदवार चुन रहे हैं जो इनके काम आता है, इनके काम करते हैं और आने वाले समय में भी इनको लगता है कि वो उम्मीदवार उनके लिए सही है, क्योंकि पहले भी काम करते हैं और आगे भी काम करते रहेंगे। फ़िलहाल DDC के इलेक्शन में और भी जगहों पर इसी तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। लोगों की उम्मीदें इनसे जुड़ी हुई हैं और ये उम्मीदों पे लोगों को यही विश्वास है कि खरे भी उतरेंगे। फ़िलहाल यहाँ खोड़ ब्लॉक के इस एरिया से, इस गांव से, धानपुर गांव से हमें दीजिए इजाज़त और आप बने रहिए the state sentinel के साथ। नमस्कार।